मैं करेशन गुबाल पालिवाल भाजबा विदायक परत्याक्षी मावली यह मावली उपजिला स्वास्त के अंदर को यहां से दूर शिप्ट करने के लिए प्रस्ता बेजागा है उसके बारे में आपका क्या कहना उपजिला अस्पताल जो बना हुआ है मावली में वो देवस प्रस्तान की जमीन अलोट्मेंट नहीं होती है जो मावली की जनता के हित में होगा वहां इस होस्पिटल को जमीन अलोट्मेंट करें जाएगी तो यह प्रस्ताव बेजा उसमें को जन प्रतिनी भी थे नहीं थे प्रस्ताव तो गवर्नमेंट का वो बनाते रहते हैं बेज करो गया उसको निजस्ट कराएंगे अगर प्रस्ता बना है तो मावली की जंदा जो चाहेगी वहीं मावली का अस्पिताल बनेगा दन्यवास मेरे रहसनलाद सुता पूर मंदल देक्स और विदान सबा सवेचक मावली यह मावली उपजिला स्वास्त के अंदर को यहां से ले जाने का चर्चा चल दी आज मावली में इसके बारे में आपका क्या कहना वार्त्मान में हमारा प्रियास है सभी का यहीं रहे और ह अगर मालो यहां से वहीं पर लेके चलेगे तो इसके बारे में कोई क्या गहना? लेके जाएंगे क्यूं? जहां जन्परतिश चाहेगा वहाँ होगा जहां मावली की चंता को सुएदा जहां अभी ओश्पिटल बना हुआ है तो मेरा विक्तिकत मानना है कि जहां अभी ओश्पिटल बना रहे वहीं पर उपजिलाची किसालाई बनना चाहिए जिसे अधिक सर परशाषन की तरब से अगर उन्होंनों कोई प्रस्ताव बना के बेजा है तो हमारे और हमारे किसी नेता की जानकरी में नहीं है अगर ले जाएंगे तो आपका क्या प्रियास रहेगा ले जाएंगे कियो मामली में होस्पिटल बना हुआ है लेकिन वहाँ एक समयश्या है को देविष्थान विबाग के नाम पर नहीं कोई बिल्डिंग आती है तो जमीन के अलोड मेंन की नाम की समयश्या आती है कि देवि स्पिताल के नाम से लोड है उसके नाम से पटा जारी हो जाए और यह बनाने का प्रियास करेंगे जहां लोगों को सुईदा की देश्टी से अच्छा रहे है धन्यमासा मैं रादाक्रेशन शर्मा नगर कॉंग्रेस अध्यक्स नगरपाली का क्षेत्र मावली तो सुनने मे यह मावली उपजिला स्वास्त केुंदर को यहां से ले जाने की तैयरी मुखे wil दिया गया है इसके बारे में आका क्या ना माववली के जो उस्थानीय जन्ट प्रत्यानि निदी हो यह माव्ली के जो प्रसासनिमां रखता है कि ये अनाज काते हैं मावली का और काम करते हैं दूसरों का राजय सरकार के अंदर मावली एक महतवपुर्न स्थान रखता है मावली भारत के अंदर जंक्षन के रूप में काफी प्रसिद्ध है और एक महतवपुर्न ब्लोक राजस्तान के अंदर माना जाता है यहां पर जो तो मेवाडी में कहावत है कि हम यह देखते हैं कि घीत गावे धन्यारह, दान कावे धन्यारह, गीत गावे वीरारह. अराज यहां का खा रहे हैं और गीत अपने दूसरी जगह का बोल रहे हैं। मावली के अंदर जो अधिकारी है तैसिलदार हो या SDM साहब हो या वीडियो साहब हो कोई भी हो हम यह देखते हैं कि मावली के लिए कोई भी ऑफिस वगरा या मावली के डेवलप्मेंट के लिए राज्य सरकार कोई भी कार्यल यहां पर खोलने का प्रयास करती है तो यह और मावली को पिछड़ा ही रहने देना चाहते हैं इससे पहले कोई गए गया देखो पुरानी बात करते हैं तो आज फटेनगर में क्रशी उपज मंडी है वो मावली के लिए आई थी फटेनगर में बेज दी जेके टायर फेक्टरी कांकरोली में आज स्थापीत है हजारो लोगों को रोजगार मिल रहा है वो मावली के लिए आई थी उसको कांकरोली बेज गया आई आए एम बलीचा के अंदर चल रहा है उसका प्रस्ताव मावली के अंदर था साकरोधा रोड पर उसको बलीचा बेज गया गया ये इवन यहां तक कि यह हाई वे जो बना हुआ ह उदेपुर चितोर जो यह रोड है इसके उपर में चोराय के रूप में मावली चोराय को विक्सित किया जाना था और हिंदुस्तान जिंक ने इसके लिए प्रपोजल रखा था इसको भी यहां से हटा करके और सनवार चोराय पर भेज दिया गया अभी ताजा बात करें है मान के अंदर जो कुछ भी आ रहा है इससे पूर्व की बात करें तो CHC हॉस्पिटल मावली में आया था सनवार में खोला गया उसको रेज किया रेफरल हॉस्पिटल बना तो मावली की जगे सनवार में बन गया हनुवान प्रभाकर जब MLA थे उस समय में लड जगर करके और य हुला हुआ है वो तक मावली में आया था जिसको यहां से दूसरे विदान सबक शेत्र में बेज दिया गया तो मावली के स्थानी प्रशासनी कदिगारी यह नहीं चाहते हैं कि मावली का विकास हो वो यहां रहना तो चाहते हैं ट्रांसफर करवा के आना चाहते हैं का आव भी माउली से शाथ-ाठ किलो मिटर दूर वहाँ पर लदानी ग्राम-पंचाएद के अंदर बेजा जा रहा है ट्रोमा सेंटर का सुन रहे हैं तो भी फथेनगर लदानी में बेजा जा रहा है तो हमारा कहना यह है कि या तो ये सारे कार्याले यहां पर आने चाहिए और अगर यहां पर नहीं आते हैं तो हमारे को मावली में किसी SDM कार्याले की जरूत नहीं है, मावली में किसी तैसिलदार के कार्याले की जरूत नहीं है, मावली में हायर सेकंडरी स्कुल की भी जरूत नहीं है, इन सब को ले जा करके आप लदानी में स्थापित कर दो हमारे बच्चे तो महां जाके पढ़ लेंगे हमारे कोई काम होगा तो महां चले जाएंगे बिल्कुल मावली को इन्हों बिल्कुल अपनी जैब में रखा हुआ है और जिसका कोई धनी धोरी नहीं है अगर अस्पितल वहां पर जाएगा तो इसके बारे में आपका क्या कहना है अंदोलन होगा और अनिश्चित काल के लिए अंदोलन होगा चाहे हमने लड़ करके रैफरल ऑस्पिटल लिया था और आप वापस लड़ करके उपजिला चिकित साले भी लेंगे यह हमारा वादा है आप से आपके चैनल के माध्यम से मैं समस्त आसपास के ग्राम बाश्यों को यह चेताना चाहता हूँ और प्रसेशन को यह चेताना चाहता हूँ कि अगर इस प्रकार की गतिवीदी की गई जो आप वादा चाहता है जो यह चेताना चाहता है उसके बारे में आपके चैनल के लिए जमीन लर्दानी में देखने की बात सामने आई है अश्पताल मावली से दूर गया तो समस्त मावली वाद्शों के सयोग से बड़ा आन्दोल करेंगे पहली मांग तो यह है कि मोजुदा बिल्डिंग पर ही उपजिला अस्पताल की नई बिल्डिंग बनन मा दी जाए यह है कि दूसरा यह है कि देवस्तान विपाग को हजारों लोगों की जन पावना को देखते हुए जमीन का पट्टा देने के लिए आगे आना चा दूर लद्डा नहीं ले जाएंगे तो मावली का हजारों लोगों को काफी परिशानी होगी जन सयोग से जन सयोग से ही इसके लिए आंदोलन की रूपरे का तैयार की जा रही है और सारे उपीस अगर ऐसा ही है तो आप पंचा समिती ले जाएगा यहां से इस्टियम कारे के ली ले जाएगा को ले जाएगा सब भी लद्दानी ले जाओ हमारी मावली को खोद के ले जाओ विल लगा चैज व att cya करें कि जो भी विल्डिंगग आती है मावली से ले जते बीजीन से ताफ दूसरे लोग ले जते मावली की जनता के साथ गलत कर रहा है यह प्रस्ताव जो बेजा गो इसमें कोई जन प्रतिनीदी आप पार्टी वाले भी इन्वोल हुए होंगे यह मुझे जानकारी में नहीं है बागी पस्ताव तेसिर लार जी ने बना के बेजा है और रद्दानी ग्राम पंचाज से साइ मेंने इन्वोसी मिली जब भी पस्ताव बनाया होगा तेसिर लार जी ने और आगे भेज दिया है कलेक्ट साब को तो यह जानकारी मुझे पुकता है अगर यहां से जाता है उपजिला स्वास के अंदर तो क्या करेंगे मावली वाले हम ता अनरलन करेंगे पूर जोर मावल मावली के नाम की सेंक्सन आई है तो मावली मिरेगा ट्रोमा सेंटर भी मावली के नाम से आया है तो मावली मिरेगा जमीन चीए जमीन मिलेगी जमीन की कोई दिक्कत नहीं है जमीन है मैं बताता हूं आपको वहां आप चन्नोट को बिला नाम करा रहे हो और बिला नाम को च परशाषन हमें ले जाए साथ में दिखाएंगे जमीन पड़ी रिशी खत्री पार्सद नगरपली का मावली हमने सुना है कि मावली उपजिला स्वास्त केंद्र को यहां से ले जाने का प्रस्ता भेजा हुआ है जो इसके बारे में आपका क्या कहना ने उसके बारे में कोई आधिया कर दो कोई को जानकारी नहीं ना तो को नगर पलिका में इसको जानकारी आई है इस बारे में को हमें सभी जानकारी मिली यह है सफिटल मासिप्ट हो रहा है पांच किनिमें दूर इस सुनने मारा है यहां से हर्चित की सुईदा है जाने आने की हर्चछिद यहां से पार्श credit की स्पाइब कर पार्षा जानकर होगी यह जूआ हॉस्पिटल यह भी क्या कुछ पहले दियुस्तान की दियुस्तान की जब सकते हमाई है तो देविस्तान की जगे में किया कभी हो सकता है पहले इनके कुछ चला था उस जमीन को लेकर वापीस करने की थी लेकिन उसकी कारवे भी चली थी नाम पर करवने की अगर अभी परियाब जमीन नहीं है अभी परियाब जमीन वेसे बहुत जमीन है हमापे चादस को डबल यहां से प्लसा वगेरा भेजा गया है और अगर यह अस्पिताल यहां मावली से दूर पांच किलमेटर लद्दानी अगर जाता है तो मावली की जंता और आसपास की जंता है उनको नुकसान है इसमें कुछ हास्ते होंगे कुछ परिवार जन अपनों को खो देंगे और यह कते ही लद्दानी ले जाना होस्पिटल गलत है क्योंक मावली मुख्याल है साधनों की संपूर्ण इस्ति यहां की अच्छी है आवा गमन कहीं से भी आप आना हो जाना हो तो एप्रोच हर जगे से प्रोपर है इसलिए यह लद्दानी तो नहीं जाना चीए अगर इनको ले जमीन है नहीं तो यह होस्पिटल जो है इसके उपर भी बिल्दिंग बन सकती है वहाँ पर भी काफी जमीन है कुछ लोगों का कहीं हीत होगा तो इसलिए उस तरफ ले जा रहे हैं बागी तो भाई आपको यहां अगर आपको इलाज में कोई दिक्कत होती है तो आपको करीबों के लिए तो अन्याय और अत्याचारी होगा मैं अपने जन नेताओं से कहना चाहता हूं कि मावली के लिए कोई भी फैसला ले सो समझकर ले सभी जो यहां के बुद्धी जीवी लोग है उनसे एक बार कुछ ने कुछ राय मसोरा करके उसके बाद ही ऐसे फैसले ले जिससे हमें कई बेखफूट पे नहीं जाना पड़े मैं तो ही कहना चूँगा इसका प्रस्ताव बेजा उसमें और भी राजनितिक वाले को भी बिठा के प्रस्ताव लिया होगा कि डायरेक्ट सरकारी करमचारी अधिकारियों ने मिलकर ही फैसला लिया होगा ऐसा तो नही जरूर होगा इस पताल के आजपास कोई परियाब जगे नहीं है यह यह जथीक है इसके उपर बन सकता है बना सकते हैं नोजदे के सामने काफी सारी जमीन बढ़ी है वहाँ बना सकते हैं लेकिन ये गलत एक मावली से होस्पिटल ले जाना जो सुईदा है मावली को मिल रही है आप नई सुईदा दे ना दे लेकिन जो सुईदा है मिल रही है उसको नहीं ले जाना चीए जब हमने विरोध नहीं किया तो यहाँ पे डाग गर जो था तेसील हे कर रहते हैं उनको डाइरी नहीं मिल पारी है यह नहीं मिल पारी है काफी प्रयासों के बाद जो डेपूटेशन पर बाउजी गये थे वह वापिस आये हैं और अभी चार का चार पूरा इस्टाप है और पेसा भी डाइरेक्ट अब आगे निवदन किया तो उन्हों नहीं का जिनका भी जो भी पेसा है डाइरेक्ट खातों में आटीजेस किया जाए तो वो मिला कि हेड कोटर होने के बावजूद ये सुईदा भी चीनी जा रही है मावली से ये गलत है मतलब हर चीज के लिए मावली वासे को प्रयास करना विरोध करना मतलब ये तो हो गया मावली पूरा संगर्स में ही मावली के लोग संगर्स ही करते रहें ये सही नहीं है हाद की द्रश्टी से दन्यवासा अ सब्सक्राइब आप ओंपरगाजी का बहुत-बहुत स्वागत अभिनांदन मैं मनीश विजवर की पार्चद नगरपाले का मावली और अभी वर्तमान में व जानकारी चीए थी कि हमने सुनाया कि मावली अस्पता जो चल रहा है उप जिला स्वास्त के अंदर इसको यहां से कुछ दूर शिप्ट किया जा रहा है उसके बारे मावका क्या कहना कि जानकारी मुझे भी आज कई साम से पता लगी है कि उप जिला अस्पता कही अन्य बेजा जा रहा है मैं तो यह कह रहा हूं कि मावली में जो गोश्तन हुई पार्शा तो आपको यह जानकारी होगी कि यहां पर जमीन क्या उपलब्द नहीं है जमीन का कारण बता है कि मावली में आसपास में जमीन नहीं होने के कारण प्रस्ता भेजा है उसका पत्रका बहो है मैं कहना चाहता हूं कि जमीन है इस ही यहां पर इवर्टमेंट क्या था जिल्ल ऑद गळल और दूसरी बात यहां से खाना कारण जमीन नहीं है जमीन तो है पड़ी हुई है और यहां आप चला चाह सकता है इसमें कोई दो रहा है इससे पहले वल्लप नगर को सेटलेट बनाया था वो क्या नई जगे में शिफ्ट करके बनाया गया नहीं वहीं बनाया था उनके जगे कम नहीं बध रही है वो उन्होंने किसी ने दान की दी थी जमीन वह बध़ी जमीन दान दी उसमें बनाया गया है अब इक बार इसको पट्रवलियसाब को मोका पर घिज़ा कर बताए जाबें जमीन पड़ी या नहीं नहीं हो तो पर मैं तो कहे रहा हूं का आप पूर नगरपाली का अज्यक्ष मावली मैंने भी यह सुना है कि मावली की जो उप जिला चिकिसाले जो मावली में आवंटन हुआ था उसको मावली से लद्दानी ले जाया जा रहा है इसका हम पूर्जोर विरोध करते हैं और मावली में ऐसी बहुत सी चीज़े है जिसको राजनितीक डंग से वो मावली के लिए थी और उनको बाहर ले जाया गया तो हम यह नहीं चाह रहे हैं कि सर्वसमास से यही अनुरोध है कि सबी जने जुड़े और मावली के होस्पिटल को बाहर नहीं जाने दे मावली के मावली शेत्र में कोई जमीन नहीं गया बिल्कुल मावली शेत्र में जमीन है स्वर्गी वेणी राम जी चोदरी साब ने 1989 में सायद डेविस्तान विबाग की 6 लाक में जमीन खरी दी सारी उसमें से 3 लाग रुप उन्हों जमा करवा दिया थे किसी कारणवर्स और पेमेंट जमानी हुआ उसके भी कागश सारे हैं अभी जो होस्पिटल बना हुआ है देविस्तान विबाग की जमीन पे है तो ये पहले बना था तब स्विक्रती हुई थी इसलिए ही वहाँ बना हुआ है तो हमारा तो ये है उदेपु रोड पे जमीन पड़ी है सो भी गा मावली की वहाँ बन सकता है और मावली के लिए तो बहुत सी जमीन है मगर मावली का ये होस्पिटल किसी कारणवर्स लदा नहीं जा रहा है उसको हम नहीं जाने देंगे अस्पताल के आसपास कोई जमीन नहीं या बिल्कुल अस्पताल के आसपास है जमीन अपने देविस्तान की जमीन है मगर वो खरीद रखी है ग्राम बंचायद ने उसके भी सबूत है कागच है वो भी बताएंगे हम भई सारे सबूत कागच निकाले हैं पेमेंट जमा हुआ है तो जमीन तो है ग्राम बंचायद की खरीदी है अभी देवस्तान के नाम पे तो क्या हुआ ग्राम बंचायद ने खरीद रखी है पस्ताव तो भेज दिया है अब अगर आगे अगर यह जाता है तो मावली वाले नागरी क्या करेंगे बिल्कुल अगर आगे यह जाचा है तो उग्रांदोलन होगा व्यापरी सब साथ में हैं पूरा मावली साथ में सर्वसमाज साथ में हैं मेरा तो हाथ जोड के सर्वसमाज से एक ही अनुरोध है कि मावली के बववेटी प्रसव के लिए परेशान ना हो इसलिए आप सब को सं विक्रें के लिए एक जाना पहचाना नाम हमारी द्वारा पिछले कई सालों से हजारों लोगों के घरों का सपना घर हो अपना जैन प्रॉपर्टी सेक्टर चौदा द्वारा ही पूरा किया गया है अगर आपको यू आइटी कन्वर्टिट प्लॉट्स कमर्शिल प्लॉट 60 फेट, 80 फीट, 100 या 200 फीट रोड़ पर घर, डुकान, फार्म हाउस, आधी, सेक्टर 14, सेक्टर 11, जीवन तारा, गोर्धन विलास, सबसिती सेंटर, ट्रांस्पोर्ट नगर, बलीचा, बीडियो पॉलोनी, दक्षिन विस्तार योजना, पन्ना धाय योजना, मांसरोवर, स्टेप पर स्टेप स्पूल के पास, नेला, जोगी तालाव, आयाय एम बलीचा, सितड़ी, आरके पुरम, गोपुल विलेच, मेलरी माता मंदर के आसपास खरीदने हैं, तो एक बार हमसे संपर जरूर करें, हमारे द्वरा हाद ही में, बलीचा चुराहे, नई कृशी मंड लोनीबल प्लोट्स और मकान उपलब्द हैं, संपर्क करें, जैन प्रॉपर्टी, शॉप नंबर 9, रिमोटी अपार्टमेंट, सौफीट रो, गोर्धन वलास, सेक्टर चौदा, नियर, सियर सर्कल, उदैपुर, संपर्क करें, 928253255, 88909999255